हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं STERLING and WILSON ये कंपनी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ चुका है सामने, तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं दिया है, तो कितने रुपीस का दिया है, कंपनी का शेयर हज़ार रुपये का टारगेट कब तक अचीव कर सकता है, इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे, तो ये वीडियो अंत तक देखते रहना। सबसे पहले कंपनी के रिजल्ट की बात करें तो आप लोगों के सामने इस कंपनी के results प्रेजेंट है। सारी की सारी जो अमाउंट्स रिजल्ट के अंदर बताई गई है वो करोड़ में है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंपनी की results को कंपेयर करेंगे, कैसा है रिजल्ट वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देखोगे इस कंपनी की इनकम के बारे में, तो कंपनी की इनकम आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। Revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का total income one thousand ninety four point forty seven crore rupees का कंपनी का इनकम है। यहाँ पर हम बात करें कंपनी की इनकम की, तो यहाँ पर इस कंपनी की इनकम में घटौती हो रही है। कंटिन्यूस इस कंपनी की यहाँ पर इनकम में गिरावट आती हुई नजर आ रही है। कंपनी का यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर परफॉर्मेंस देखोगे तो ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी के परफॉर्मेंस में डाउनफॉल आता हुआ नजर आ रहा है या फ्लैट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये एक यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंजप्शन में इनका मेजोरिटी एक्सपेंस होता है, वो भी यहाँ पर कंटिन्यू कम हो रहा है क्योंकि कंपनी का प्रोडक्शन ही यहाँ पर से धीरे धीरे करके कम हो रहा है। उसके साथ साथ इस कंपनी के यहाँ पर मेजोरिटी जो यहाँ पर एक्सपेंस है वो डायरेक्ट प्रोजेक्ट कॉस्ट के अंदर जा रही है, जो यहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़ा एक्सपेंस यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बाकी इस कंपनी के टोटल एक्सपेंस की बात करें तो one thousand two hundred seventeen point ninety two crore rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। कंपनी का एक्सपेंस भले ही इस कंपनी के कम हुए हैं पर कंपनी की इनकम भी यहाँ पर से कम हुई है, ये चीज़ जरूर से ध्यान में रखना। बाकी इस कंपनी का यहाँ पर से ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर परफॉर्मेंस देखोगे तो इस कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर परफॉर्मेंस में यहाँ पर से कुछ ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं हुई है, कोई ग्रोथ नहीं देखने को मिल रहा है, बल्कि इस कंपनी के यहाँ पर से परफॉर्मेंस और भी ज़्यादा खराब होता हुआ नजर आ रहा है। इस कंपनी का यहाँ पर से एक और चीज़ ध्यान में रखना, कंपनी का शेयर यहाँ पर से इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करोगे तो इस कंपनी का net profit for periodic year या टोटल कंप्रेसिव इनकम की बात करें तो इस कंपनी का नेट प्रॉफिट और लॉस की बात करें तो वो यहाँ पर इस कंपनी का देखने को मिल रहा है one hundred twenty six point sixty one crore rupees का कंपनी ने लॉस जनरेट किया है। जो यहाँ पर से पिछले क्वार्टर के कंपेरिजन में कंपनी के लॉसेस भले ही कम हुए हैं, पर यह चीज़ याद रखना ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंपनी का परफॉर्मेंस और भी ज़्यादा खराब होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर इस कंपनी के टोटल कंप्रेंसिव इनकम भी देखोगे तो वो भी इस कंपनी का यहाँ पर भले ही इस कंपनी के अंदर थोड़ा बहुत ग्रोथ देखने को मिल रहा है, बाकी लॉन्ग टर्म टाइम फ्रेम में कंपनी के results बेकार है, ये चीज़ ज़रूर से याद रखना। कंपनी के ईपीएस की बात करें तो minus five point four four rupees का इस कंपनी का ईपीएस चल रहा है। पहले के मुकाबले कंपनी की ईपीएस में एक अच्छा यहाँ पर सुधार देखने को मिल रहा है। कंपनी ने क्या डिविडेंड दिया है कि नहीं दिया है तो कितने रुपीज़ का दिया है, कंपनी ने कोई भी प्रकार का डिविडेंड का अनाउंसमेंट नहीं किया है, ये चीज़ आप लोगों को ज़रूर से याद रखनी है। रही बात इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की, तो यार यहाँ पर आप लोगों को मैं बता देता हूँ कंपनी का यहाँ पर से क्या सीन है। कंपनी का share three hundred forty five rupees पर चल रहा है। कंपनी के अंदर आप लोग इन्वेस्टेड हो, सोलर सेक्टर से जुड़ी हुई, रिन्यूएबल सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है, इसी वजह से कंपनी के शेयर में यहाँ पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है। बाकी इस कंपनी के अंदर कंपनी का बिजनेस मॉडल देखोगे तो अभी भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा मिसिंग है, ये चीज़ ज़रूर से याद रखना। बाकी इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड होता है होल्ड रखना, प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट बुक को बुक करके चलता मतलब प्रॉफिट को बुक करके चल सकते हो, क्योंकि यार कंपनी के results को देखते हुए कंपनी के शेयर में आने वाले समय में गिरावट आने की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है। तो ये चीज़ ज़रूर से याद रखना। बाकी आपका ओपिनियन मेरे को ज़रूर से बता कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे में। Good bye.